खाना खाते ही ना ऐसे लगते है कि बहार आ जाएगा वूर खराब भाई साब यहां की रोड़ें भाई बहुत क्रेजी हैं बगल से सूंग करके निकाल के ले जाएंगे आमको यह जैपना कॉसिंग करने के लिए ना सर पे कफन बांध के बस निकलना बड़ेगा यह बुई वी एन है बुई वी एन कुछ खाना समझ मनी आया क्या खाना इंसे थोड़े बाते करने की ऊचिस करते हैं ऐसे ट्रांसलेटर खुलना बड़ता है अनू किम डंग कोई भी कहीं से आ रहा है कोई भी कहीं को भुष रहा है यहां पर जो ब्लागिंग कर रहा था मेरे को देखके बोलते हैं और लिटरली लोग बोलते हुए से थूंग खांग खेंग क्यों कापी ज्यादा चानिस इल्फुल्यांस है इसी तरह के ना टोपिया सर पे पहनते हैं बहुत अच्छों कि आप लोग भी अच्छे होंगे इस चैम मैं होची मन सिटी में हूं कल रात को मैं यहां पहुंच गया था रूम में गया हूं और सोया हूं कोई होस्त नी रहा वी रात बर सोय फिर 10-11 बचे हम लोग उठे हैं फिर 10-11 बचे उठके ना हम लोग खाना ख बढ़ा और था गया कि इन्होंने चामवल में इतना डाला हूँ था तो मन खरब होगे उसके बाद से ना भी सुबह होगी एक बच्चों के पने कुछ निकाया कि कुछ अच्छा ही खाएंगे उसको घाने से अच्छा है कि कुछ हम बर्गर खाके प्रेड खाके जिंदा रह दिया और कुछ नहीं भाई फिर उनसे हमने बोला कि थोड़ा सा नमक दे दो उनको नमक बोलता हूँ काली में जाल गई बूर खराब देखते हैं कैसा हो रहता है अपना वेतना में पहला दिन सबसे पहला पन लोग ने क्या गरना है एक ना सिम लेते हैं तो अभी न हम इनके जो रहे हैं दो लाग दस अजार पी अनिकी इंडियान साथ वर्पे में यह हमको शिक्स भी बटी डिटा मिलेगा सेम प्लान में एरपोर्ट से लिया हुआ है जो कि मैंने ग्यारा सुपर लिया था वियतना में जो सबसे ज्यादा मेरे को प्राब्लम आ रहे हैं वहार है लिख के बता रहे हैं और दूसरा की इस तरीके से हम कम्यूनेट कर रहे हैं अब दिखाता हूं आपको ऐसा ट्रांसलिटर खूलना बड़ता है इसमें फिर मैंने इंग्लिज टू वेतनाम किया हुआ है जैसे मैं बताऊंगा की इस इट जन तब ही मेरे को बताएंगे दे सब्सक्राब सुझरा है ट्टशन करते हैं फिर में इस पूछता हुआ है था ।ै सिस्ट पूछते मैन हम नहीं बता दो किया था था धा नोय है स्ट सब्सक्तम नोय थो करते हैं अ तो मैं घ्ड screens सब्सक्त्राबरा है नोय है इसको он पीछ लिए है अब यह नहीं पारे तो हम तो लॉंग नाम है तो भाइजी हमारी सिम्ना मिल चुकी है अब मेरको थैंक्यू बोलना है तो मैं वही ट्रांसलेट करनों कैसे बोलते है कामार है तो कि इसक्राइब भाई जितना घितना मांपे आपके नाम कोई स्वारा कोई सृष्व अबनी मरजी दीकों है ऊब अधर को नहीं हो होगे दर द जाया आ कोहीं सोंब Нिवी तर्फ फोब्षाब हैं पर फार्न पर दोगी खड़े लिए घाप्रा क्रॉसिंग करने के लिए लिकिन पोई रुगेगा तो हम जाएंगे वैं वहाँ को यह जाएंक और ना सबस्ट निकलना वड़े का लोगी जैएंगे जो रुगेगा रुगेगा नहीं तो उड़ा देगा तो बाई यहां पर बैटा हुआ था था हम बहुत देशना में व्लॉगिंग कर रहा था मेरे को देखके बोलते हैं आर यूटुबर मैंने का येस पर इनों ने यूटुबर चैनल का नाम दिया है तो ये सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को बाकी अभी ना आज हम आपको ना हो लेकिन अगर वियतनाम थाइलंड इदा रहे ना तो वियतनाम इदा रहे मतलब फो इन्फोसेक्सर के इसाब से बाकी मेरे को लोग यहां पर फ्रेंडली मिल रहे हैं अच्छे लोग मिल रहे हैं बाकी अभी हमको दो-तिन घंटे ही हुए एक गंटा ही हुआ है निकले हुए पर सड़कों पर भीर दिरे पता लगीगा कल रात को दो खुद होसमें नीज नीज थे क्योंकि नीज इतनी थे ना वाई जाते सीधा सो गय थे सोचता के च्रुट तो तो हुए काम करता हूं जहां पर कल रात को हम लस्व रचे थे ना आपको वऑला और अरिया दिखाता हूं कैसा वह सहर है ये ना बिन स्पन करके सहर है जवे इसा नहीं है जैसा यहां पर स्ट्रीट फूड की काफी सारी सॉब्साइब लेकिन इनका स्ट्रीट फूड ना समझ में नहीं आ रहा है कि क्या खाना है क्या नहीं खाना है क्योंकि एक तो है क्या कि जो थाइ कि लेकिन यहां पर बिना थाइलेंड की तरह काफी ज्यादा चाइनिस इल्फुलुएंस है यहां पर सीन के यह लोग ना इसी तरह के टोपियां सर पे पहनते हैं यह देखो इस तरह से आप इसको क्या बोलते हैं पता नहीं लेकिन जो यहां के लोग होंगे वही इस टोपी में बापकी यहां के यंग लोग ओते हैं वह नहीं पैनते मुझे नगी जो बेंव होते हैं तो मुझे सामने यंग लड़की अ Cap Gas इस तरफ नदर यह तूपी पैंगी हो यह कैसी करें पोचते हैं और यह साहँआ भूब से बचने के लिए इस चरपि को पैंगे साय यह जिगा पूरी ना इनकी स्ट्रीट फूड के लिए फेमास है यहां पर देखो लाइन से साहरी स्ट्रीट फूड के स्टॉल लगे हुए लेकिन अभी नहीं रात के छैसे साथ बेके बाद ना यहां पर आपको इतनी भीड़ भार दिखाई देगी सारी मतलब लाइन से ना स्ट्रीट फूड यहां पर चालू जाते काफी चाल यहां पर स्टॉल लग जाते लेकिन यहां का फूड है वह आपनी समझ में आता नहीं कल रात को ना हम यहीं पर खाना खाने के लिए आई थे एक तो नहीं यहां पर रोड क्रॉस करनी हो ना तो आपको दिखाता हूं अब यहां पर संत्रे होते हैं अब यह अंटी से क्या ही बात करो इनको समझ में तो आएगा नहीं कि मीम्बू टाइप के लग रहे हैं यह तो बहुत बड़े बड़े और यह 25,000 को पर किलो है बाई 25,000 को किलो अब भी ना हैलोईन आने वाल है न तो उसके लिए यहां पर दुकाने सज़गे हैं यहां पर हैलोईन के डाइम पर दुक नहां पर दुकानों में इस तरह से चीजे मिलती है तो देखो लेखते हैं हैलोईन पता है न वो सब लोग भूत बनके घुमते हैं और ऐसे अलग अलग कपड़े पहन के घुमते हैं उसको हैलोईन बोलते हैं ऐसे यहां पर टोपियां अगरा भी है और यहां पर इनोने गलब से रखे हुए यह रखा हुआ भाई कि क्या बात मतलब यहां पर भी अपना बारी स्टार्ट हो चुकि है अपने यहां पर जल अगस्त में सिदंबर में बारीश कटम हो जाती हैं यहां पर अक्ट्यूबर का लास चल रहा है भी अग्ट्यूबर को भी इतना में बारीश हो रही है कि कल रात को जो हम लोग रुके थे ना हुआ से हम लोग निकल चुके और मैंने बुकिंग डॉट कॉम से एक होटेल बुक कर लिया मातरी चार से रुपे का इंडे करना से किसाब से अपने होटल से निकले और यहां पर जो बस है ना भाई इतको कुछ इस तरह की होती है जिए हम जा रहे है वह पांच किलो मिटर के हमको देने बढ़ें बढ़ें भाई आपके मेरे को बोल देगे बाई सब चुपो जाओ क्यों चिला रहे है जब कि मैं बहुत देरे बोल रहा हूं इसी वज़े से हमने माइक लिया हुआ है और यह मैं आभी आपको दिखाता हूं यहां का सीन के होता है यह सामने जो मसीन लगी होए ना यहां की टिकेट वैंड है जब कि बैंदधा नील होगे तो इस दोवसे दो दिन हम समझ भी नियारता क्या करता और जाना कैसे जाना है खोटल से निकल लोती न तो से ब्लैंक हो जाते थे समझी नहीं आते दा कहा जाorno है आज बी ऐसा पता हीनियों कहाँ जाना जब कि हो विर्ट ना जो सिटी एंका कैपिटल है तुन के रहे हुए कि कैपिल हैं रिटा म shame ना अगरुर काफी में दोटी थी तीन हमारे जैसे यहां पर बड़ी बड़ी बस नहीं है यहां पर इसी तरह के छोड़ी बसी चलती है और ऐसा कुछ दिखता है यह सहर जिएब आएस लग रहा था कि वीटनम ने काफी मतलब आसा इतना ही फाइन यह लिखे लगँ लिखे लिखे लिख लिए लेगे कि वेत्नम में हाइज बिए्नम काफी पोर्ट है लेंकि एरपोर्ट वाइंट ना कुछ खास नहीं था तो भी ऐसा कुछ दिखता है इनका बसद कंडा वेतनाम का इण सहर गर णॐसे 카डा में लिए बसे ना है यहां पर बसना ओल्ली थोटी बसे चलती है यहां पर कोई ना बड़ी बास जाने नहीं है इसी तरह की green बसे चलते हैं सबस्क्राइब में लेचा सब्सक्राइक अनली होता है हम लोग आगे Cheryl कि 녹्री यहां सब्सक्राइब करें है लेकी लिडाटरां सब्सक्राइब करते हैं मेंतर सब्सक्राइब ओधी यहां पर मुझे अलग अलग दिखाई दे रहा है अभी जहां पर हम लोग कल रात कर विए विट्नाम के लोगी थे यहां पर दिखाई दे रहा है और अपना इंडियान खाना भी मिल सकता है यह देखो कुछ इस तरह का रोड है भाई अब इसी रोड पर हमको जाना है आगे जाके ना तीसी चौती गली में हमारा होस्टल है अब यहां की रोड है भाई बहुत क्रेजी है तो थोड़ा से ध्यान से चलना पड़ेगा यहां की रोडों पर थाइलेंड में क्या सिंद्ध आपके बगल से सूं करके निकाल के ले जाएंगे और यहां पर यह चीज और मैंने बहुत अलग देखी है कि लोग ना यहां पर अलग चीज टोपी पहन के गुमते हैं दिखाऊ कैसी डोपी ऐसी डोपी जैसी अंटी ने पहनी होई है अब इसको बतानी क्या बोलते है यहा यहां पर शुटी ले लेते हैं तो मेरे को इनके फेस दिखे थोड़ा इंटिकन डाइब के तो मैं यहां पर आइंसे स्कूटी का बता करने करने के लिए तो यहां पर 440 सौटी मिल जाती है ना और यहां पर वाला सी तो नहीं था प्लीस वाली चाले पकड़ते यहां पर य यहां पर यहीं आपया है रहिँ है रहिँ जो के लिए इंट नामी और इंगलिज़ से अच्छा फील पर शाला पकाड़ यह दें यह आज चोड़ देंगे तांक्यू नवी तो चलो यह पहले अपने होस्टे में चलते हैं सब्सक्राइब नोग चिंप अब आधा है जाने जो योगा सिखा रहे हैं और वैसे यह जगह ना बाई यह बुई वी एन और यहां की ना बाई वाकिंग स्टीट इसको बूल सकते हो जैसे एक पटाया की वाकिंग स्टीट थी ना यह कुछ बैसा है अभी कुछ समझ नहीं आ रहा है नाइट के टाइम पर साइब यहां पर कुछ ना कुछ क्रेजी रह करता होगा यहां पर मतलब वैसा वाले सीन लग रहा है चारू तरफ देख रहे हैं अब पूरी स्ट्रीट ना काफी अच्छे से सजा रही है और जैसे कि अब हैलोईन आने वाले ना तो देखो पूरा क्लब को ना इस तरीए से पुरा हैलोईन वाले उसमें लगा दिया तो भाई जी हमने अपने होशल में पहुंच चुकिए और हमारा होस्टल भाई सब वियतनाम की सबसे फेमस गली है ना वाकिंग स्ट्ट कियो वाली इसी के पास में है और यह हमारा होस्टल इसका नाम किया है विट ड्रिम विट मनला विट और ड्रिम करके यह वास्टल है तो अदर चलते और आज की जो रात हैं नहीं रहने वाली ओड छोक्तित धणक कितने कल यह कैसा है व्याइब तो एकका थोड़ी देल में बतातों पहले मैं आपको अपने हॉस्टल दिखाता हूं कि हमार अपने हॉस्टल लीकता वैज और यहना थाफ्टल थालन थे अग्ण उस लेवल का तो नहीं है लेकिन ठीक है जगह बहुत अच्छी है जहां पर होस्टेल है तो दिखाओं आपको अपना होस्टेल कैसा दिखता है वन चू थ्री अर्यादी यह हमारा होस्टेल है और नीचे वाले बैट तो ऑक्यूपाइन है तो उपर वाला बैड ले लिया एक ह ऩ Wear one craft लाक है और सहल मैं हमको लाकर भी मिले यहां सब्सक्राइब और गूम अब कि उगूम सक्थे जहां लगाए और इस जगह पर होस्टल एब लोग तेंचाही रह सकतें क्योंकि Fe Put वॉकिंच्टीट है यहां का मजाने वाली है और मैंने आपको अपने होस्टल से हमाएं की बाल्कॉनी बैसमें तो ये अच्छी चीज है वार्स्यम में रेकिवा कैसे नजायर रहे दिखाने वाले की वाकिनग छूट तो आपको कि नजार रहते हैं है कि यहां पर रात के डाय में खूब चिक्कम चली और म्यूजिक विजिक लाउड म्यूजिक वेरा चलने वाला है सारी यहां पर कलब कोको गोल्ड बिया यह और वो दुनिया वर की चीज़े हैं जो कि हम आपको रात में दिखाएंगे और भाई अभी पहले हम अपनी नहीं खाया भाई बहुत भूग लग रही है और किसमस से यहां पर थोड़ी ची आगे 711 विया वाकिंग स्ट्रीट पर ही तो सबसे बहले 711 चल रहे हैं वहां से कुछ खाने के लिए चीज़े लेकर आते हैं यहीं बैटके आपका बाई चीज़े खाएगा और यहां पर द थाइलेंड में चोड़ेंगे सारी कसर यहां निकाल देंगे कम से कम 2-3 व्लोग में आपके लेकर आऊंगा जिसमें अलगला टैक्किया को मसाज दिखाऊंगा कि वियतनाम में किसकी स्टैप की मसाज होती है और मसाज यहीं किस टैप की होती है बाए और उनके व्लाप भी और अंदर जादा लोग नहीं है बहीं अंदर नहीं स्मैल सी है काफी ना चूटा मतलब यह हमको और चार्च रुपे का पढ़ा है इंडिन करंसे की साब से एक बंदे का तो उसी साब से यह है भी अंदर से लेकिन लोग यहां पर ऐसे लग रह रहें महीने महीने से ठीकि अ अब आज के लिए दिख लेते हैं अगर अच्छा लगीगा ठीकि अगर नहीं लगीगा ना तो यहां पर नहीं रुकेंगे बाई यह वियत होटाइल करके कुछ है यहां का था वियत नाम का